चाणक्य के अपमान के बदले की कहानी। चाणक्य का जन्म एक बहुत ही निर्धन परिवार में चार शून्य शून्य बीसी में हुआ था। उनका स्वभाव बचपन से ही बहुत उग्र था, इसलिए उन्हें कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है तथा उन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता था। चाणक्य ने उस समय के महान शिक्षा के केंद्र में शिक्षा ग्रहण की थी। उनका रंग काला था तथा रूप के बदसूरत थे। ईसा के जन्म से कोई 400 वर्ष पूर्व भारत में चाणक्य नामक एक महापुरुष ने जन्म लिया था। चाणक्य के आर्जभक जीवन के संबंध में अनेक किंवदंतियां प्रचलित हैं। एक किंवदंती के आधार पर उनके जीवन की एक मनोरंजक घटना यो बताई जाती है। एक बार चाणक्य की माता अपने बेटे का मुंह देखते देखते एकदम रो पड़ी। चाणक्य अपनी मां को यो रोते देख बड़े आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने पूछा, माँ, तुम मुझे देखकर एकदम क्यों रो पड़ी? चाणक्य की माँ बोली, बेटा, तेरे भाग्य में बड़ा राजा होना लिखा है। तू राजा हो जाने पर अपनी माँ को जरूर भूल जाएगा। बस यही सोचकर मेरे आंसू निकल पड़े। चाणक्य बोला, लेकिन तुमने ये कैसे जाना कि मेरे भाग्य में राजा बनना लिखा है? माँ बोली, तुम्हारे सामने वाले दो दांत बताते हैं कि तुम राजा बनोगे। चाणक्य ने बाहर जाकर एक पत्थर उठाया और अपने दोनों दांत तोड़कर फेंक दिए। लौटकर बोला, लो माँ, मैं अपने राज लक्षण वाले दोनों दांत तोड़ आया हूँ। अब न मैं राजा बनूंगा और न तुम्हें छोड़कर जाऊंगा। तुम्हारी ममता के सामने संसार की सभी चीजें तुच्छ हैं। इस कथा से पता चलता है कि वे कितने कोमल मन के थे। चाणक्य तक्षशिला के एक विद्वान ब्राह्मण थे। तक्षशिला उन दिनों सभी प्रकार की विद्याओं का केंद्र था। तक्षशिला के समान ही उस जमाने में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र भी शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। तक्षशिला में अपना अध्ययन पूरा करके चाणक्य पाटलिपुत्र में और अध्ययन के लिए आ गए। उस समय मगध के सिंहासन पर धनानंद नामक राजा बैठा था। धनानंद जाति का शूद्र था। वह बड़ा लोभी था और उसने प्रजा पर बहुत ज्यादा कर लगाकर अपने खजाने में बड़ा धन इकट्ठा कर लिया था। किंतु जिस समय चाणक्य पाटलिपुत्र पहुंचे, उस समय तक धनानंद के स्वभाव में बड़ा अंतर आ चुका था। दान बांटने के लिए उसने एक दानशाला खोल दी थी और उसके प्रबंध के लिए एक समिति बना दी थी। इसका अध्यक्ष कोई ब्राह्मण होता था। ये नियम बना दिया था कि समिति का अध्यक्ष एक करोड़ मुद्रा तक का दान किसी को भी दे सकता है। चाणक्य विद्वान तो थे ही, अतः शीघ्र ही उनकी योग्यता और विद्वता का सिक्का पाटलिपुत्र में भी जम गया। उन्हें दानशाला प्रबंध समिति का अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया। चाणक्य जहां विद्वान और अनोखी प्रतिभा वाले थे, वहां उनके साथ एक कठिनाई भी थी। वह बहुत ही बदसूरत और रंग के बिल्कुल काले थे। भाग्य की बात की एक दिन धनानंद ने अपने दरबार में चाणक्य को बुलाया। इससे पहले उसने उन्हें देखा नहीं था। चाणक्य की सूरत देखते ही राजा को क्रोध चढ़ आया और उसने आज्ञा दी कि चाणक्य को दरबार से बाहर किया जाए। चाणक्य भला यह अपमान कैसे सहन कर सकते थे? उन्हें भी बहुत क्रोध आया। मारे गुस्से के थर थर कांपते हुए उन्होंने दरबार में अपनी चोटी खोल दी और राजा की तरफ मुंह करके बोले, नीच, तूने आज मेरा भरे दरबार में जो अपमान किया है उसका बदला मैं तुझसे से अवश्य लूंगा। मैं तुझे और तेरे वंश को मलियामेट करके मगध के राज सिंहासन पर किसी कुलीन व्यक्ति को बिठाऊंगा।
मैं जब तक ऐसा नहीं कर लूँगा, तब तक अपनी चोटी नहीं बांधूँगा। ये कहकर चाणक्य गुस्से में ही दरबार छोड़कर बाहर चले गए। वह पाटलिपुत्र से बाहर जा रहे थे कि तभी अचानक उनकी भेंट चंद्रगुप्त से हो गई। यही चंद्रगुप्त बाद में चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से इतिहास में प्रसिद्ध हुए। चंद्रगुप्त को देखकर चाणक्य को लगा कि उसमें सचमुच ही राजा बनने के सारे लक्षण हैं। बस वह उसे अपने साथ लेकर तक्षशिला चले गए। वहाँ पर उन्होंने चंद्रगुप्त को सात आठ वर्ष तक शस्त्र विद्या और अन्य शास्त्रों की पूरी शिक्षा दी और अपनी देखरेख में उसे सब प्रकार की विद्याएँ सिखाकर पटु बना दिया। बाद में चाणक्य ने चंद्रगुप्त के द्वारा ही नंद वंश का नाश करवाया। जिस समय चंद्रगुप्त तक्षशिला में चाणक्य के पास रहकर शस्त्र विद्या और शास्त्रों का अध्ययन कर रहा था, लगभग उसी समय भारत पर मकदूनिया के राजा सिकंदर ने हमला किया था। ये ईसा से 327 वर्ष पहले की बात है। सिकंदर सारे यूनान पर अधिकार कर चुका था और उसकी फौजें ईरान के विशाल साम्राज्य को रौंदती हुई भारत की तरफ बढ़ रही थी। वह सारे संसार को जीतने का स्वप्न देख रहा था। सिकंदर के हमले के समय भारत के पश्चिमी भाग में सिंधु नदी की घाटी और पंजाब में अनेक छोटे छोटे राज्य थे। यूनान की प्रबल और सुसंगठित सेना के सामने ये छोटे छोटे राज्य टिक नहीं सके। कुछ राजाओं ने सिकंदर का बहादुरी से सामना किया। इनमें राजा पुरु का नाम सबसे ऊपर आता है। उसने सिकंदर की तूफानी बाढ़ को बहुत बहादुरी से रोका। ये कहानी भारत की नहीं, बल्कि विश्व के इतिहास में सदैव याद रखी जाने वाली घटना है। दूसरे राजाओं की तरह पुरु भी युद्ध में पराजित हुआ, लेकिन सिकंदर और उसकी यूनानी फौज को मालूम हो गया कि भारतीयों से टकराना चट्टान के ऊपर सिर मारना है। उसकी हिम्मत व्यास नदी को पार करके आगे बढ़ने की नहीं रही और वह भारत के जीते हुए भाग पर अपने सूबेदार नियुक्त करके वापस लौट आया। चाणक्य और चंद्रगुप्त दोनों ने देखा कि किस तरह आपसी फूट के कारण भारत के पश्चिमी भाग पर यूनानियों का शासन स्थापित हो गया है। सिकंदर के लौट जाने पर चाणक्य ने देश को यूनानी शासन से मुक्त करवाने का बीड़ा उठाया। उसकी दृष्टि में विदेशी शासन सबसे बड़ी बुराई थी। अतः उसने चंद्रगुप्त को आगे कर पंजाब में एक छोटी मोटी सेना एकत्र की और उसको इस सेना का सेनापति बनाया। चंद्रगुप्त के हाथ मजबूत करने के लिए चाणक्य ने पंजाब के कुछ पहाड़ी राजाओं को भी अपने साथ मिला लिया। चाणक्य की बुद्धि और चंद्रगुप्त के युद्ध कौशल के मिलने का ही फल था कि सिकंदर के हमले के तीन वर्ष के अंदर ही भारत भूमि से यूनानियों का सफाया हो गया और विदेशी शासन का निशान तक नहीं रहा। इसके बाद चाणक्य ने अपना ध्यान मगध की ओर किया। उन्हें अपनी प्रतिज्ञा अभी तक याद थी। वे नंद वंश का नाश करके चंद्रगुप्त को गद्दी पर बिठाने की योजना बनाने में लग गए। चाणक्य ने अपनी कूटनीति द्वारा राजा नंद के विरुद्ध एक षड्यंत्र रचा और अपने बुद्धि बल से उन्होंने इस षड्यंत्र को सफल बनाया। कूटनीति के सभी दांव लगाकर उन्होंने अंत में नंद वंश का विनाश करने की अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण की।
उन्होंने चंद्रगुप्त को न केवल मगध के सिंहासन पर ही बिठाया, बल्कि बाद में मगध के साम्राज्य को फैलाने में भी उसकी बराबर सहायता की। चाणक्य निस्संदेह त्यागी थे। उन्होंने कभी भी महलों में रहना स्वीकार नहीं किया। चंद्रगुप्त जैसे महाप्रतापी सम्राट के प्रधानमंत्री होकर भी वे कुटिया में ही रहते थे, सादा खाना खाते थे और सादा वस्त्र पहनते थे। सारे साम्राज्य पर उनका हुक्म चलता था। चंद्रगुप्त स्वयं उनके सामने सिर झुकाकर खड़ा होता था। चाणक्य के समय भारत में दो प्रकार की राज्य प्रणालियां थीं, राजतंत्र और गणतंत्र। उस समय भारत में जो गणतंत्र थे उनका राज्यकाल आजकल के गणतंत्रों की तरह प्रजा के चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा नहीं होता था। वह तो एक विशेष वंश में उत्पन्न लोगों के प्रतिनिधियों का तंत्र था। चाणक्य की सहमति में इन छोटे छोटे गणतंत्रों की तुलना में राजतंत्रों यानी राजा का शासन कहीं अधिक श्रेयस्कर था। इसीलिए उन्होंने अपने समय के छोटे छोटे गणतंत्रों को मिलाकर एक राजा की अधीनता स्वीकार करने की सहमति दी। चाणक्य के मत में राजा का आदर्श प्रजा के पालन व कल्याण की चिंता करना होना चाहिए। वही राजा अच्छा है जो प्रजा के सुख के आगे अपने सुख की परवाह न करे। प्रजा के सुखी होने में ही उसका अपना हित है। उन्होंने ये भी लिखा है कि राजा की आज्ञा के सामने वेद और धर्मशास्त्रों में दी गई हिदायतें तुच्छ हैं। राजधर्म, मंत्रियों की परिषद, राज्य व्यवस्था, राज्य के अर्थ की व्यवस्था, न्याय आदि विषयों पर चाणक्य ने अपने अर्थशास्त्र में बहुत विस्तार से लिखा है। यहाँ पर ऊपर कही गई इस बात को दोहरा देना काफी होगा कि राजा का हित प्रजा में है और यदि प्रजा सुखी है तो राजा भी सुखी रहेगा। चाणक्य की समिति में तलाक और विधवा विवाह की प्रथाएं धर्म सहमत हैं। उन्होंने इनका समर्थन किया है। चाणक्य ने अपनी बुद्धि के चमत्कार से यूनानी शासकों को निकाल बाहर किया। साथ ही उन्होंने छोटे छोटे राज्यों को मिलाकर एक विशाल भारतीय साम्राज्य की नींव डलवाई थी। आपको कैसी लगी ये कहानी, कमेंट्स में जवाब दें।